हेलो बच्चों, कैसे आप लोग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीएस कोर्स की complete detail in twenty twenty three. दो हज़ार तेईस में सीएस कोर्स की क्या डिटेल होने वाली है, क्या इंफॉर्मेशन आपको रिक्वायर्ड है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। कि जैसे कि आपको पता है जो सीएस आईसीएसआई ने जो न्यू सिलेबस है वो इंट्रोड्यूस कर दिया है। न्यू सिलेबस के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दे दी गई है, ठीक है। और उसके बाद और ज्यादा बच्चों की कंफ्यूजन बढ़ गई है कि क्या सर हमें जो रजिस्ट्रेशन है वो नए कोर्स में, नए सिलेबस में करना चाहिए या एग्जिस्टिंग में करना चाहिए। जो बच्चे जून तेईस में एग्जाम देना चाहते हैं वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं और दिसंबर वाले तो बिल्कुल ही कंफ्यूज हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। और जो बच्चे ये भी जानना चाहते हैं कि स्विच ओवर, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है जो रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं और न्यू में स्विच ओवर करना चाहते हैं, ठीक है, उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है, ठीक है। और जो बच्चे आगे करवाना चाहते हैं उनके लिए भी, तो ए टू जेड डिटेल इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बने रहिएगा मेरे साथ एंड तक और कंप्लीट बिल्कुल एंड तक देखिएगा वीडियो, तब भी आपको यूजफुल होगी, ठीक है। तो मेरा नाम है बच्चों C S C A Sandeep Arora और इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीएस कोर्स की कंप्लीट डिटेल के बारे में। जो बच्चे हमारे Channel में नए हैं Channel को Subscribe जरूर करिएगा, वीडियो लाइक वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सीएस कोर्स जो है वो कंडक्ट करवाता है। C S course I C S I conduct करवाता है, Institute of Company Secretaries of India. अब उससे बड़ी बात आती है कि सीएस कोर्स में कुल मिला के लेवल्स कितने होते हैं। सीएस कोर्स में आपको पता है तीन लेवल होते हैं। पहला होता है C S double T, C S executive entrance test, दूसरा होता है सीएस एग्जीक्यूटिव और तीसरा होता है सीएस प्रोफेशनल। इन तीन स्टेप्स को पार करने के बाद हम बन जाते हैं सीएस, ठीक है जी। अब आगे क्वेश्चन आता है एंट्री रूट्स, मतलब किस किस तरीके से हम सीएस बन सकते हैं। पहला रूट होता है हमारा सीएस डब्ल्यू टी, ठीक है। जो प्लस टू के बाद बच्चे करते हैं वो क्या है, पहले सीएस डब्ल्यू टी करते हैं, फिर दूसरा स्टेज एग्जीक्यूटिव होता है, then professional होता है। जो बच्चे सॉरी ग्रेजुएशन के बाद जो बच्चे ग्रेजुएशन के बाद करना चाहते हैं उनको डायरेक्ट एंट्री, मतलब पहले एग्जीक्यूटिव होता है फिर प्रोफेशनल होता है। उनको क्या है सीएस एग्जीक्यूटिव, मतलब सीएस डब्ल्यू टी माफ हो जाता है, उनको सीधा ही डायरेक्ट एग्जीक्यूटिव में एंट्री मिल जाती है, उनको एंट्रेंस टेस्ट देने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। और सीएस प्रोफेशनल फिर देखिए वो सीएस बन जाते हैं, मतलब एक स्टेप की एग्जाम्पशन है, माफी है। तो उसके बाद when exam conducted and dates for registration, ठीक है, कब एग्जाम कंडक्ट होते हैं और रजिस्ट्रेशन की डेट्स क्या हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं सीएसडब्ल्यूटी की। सीएसडब्ल्यूटी के साल में चार बार पेपर होते हैं, जनवरी, मई, जुलाई और नवंबर में, ठीक है। और जो जनवरी दो हज़ार तेईस के लिए जनवरी दो हज़ार तेईस के लिए रजिस्ट्रेशन की डेट होने वाली है वो है पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस। पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक रजिस्ट्रेशन करवा लेते हो तो जनवरी दो हज़ार तेईस में तो एग्जाम जो है आपके हो जाएंगे, जो क्या है एक्चुअली में सेवन्थ जनवरी को होने जा रहे हैं, ठीक है जी। उसके बाद डेट जो है वो एक्चुअली में अनाउंस की जाती है आईसीएसआई द्वारा, उसके हिसाब से होता है। तो उसके बाद बात करते हैं एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव के आपको पता है एग्जाम साल में दो बार होते हैं, जून और दिसंबर। जून और दिसंबर में आपके एग्जाम होते हैं, उसी हिसाब से अगर आप जून तेईस में एग्जाम देना चाहते हैं और सिंगल मॉड्यूल देना चाहते हैं, जून दो हज़ार तेईस में एग्जाम देना चाहते हैं सिंगल मॉड्यूल देना चाहते हैं तो इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप एग्जाम रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं, सॉरी रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप दोनों मॉड्यूल देना चाहते हैं, दोनों मॉड्यूल देना चाहते हैं जून दो हज़ार तेईस में, तो आपको तीस नवंबर तीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, तो आपको जून दो हज़ार तेईस में एग्जाम में बैठने के काबिल हो जाओगे। अगर आप दिसंबर तेईस में देना चाहते हो तो फिर सिंगल मॉड्यूल के लिए सिंगल मॉड्यूल देना चाहते हैं तो इकतीस मई दो हज़ार तेईस तक, और बोथ मॉड्यूल देना चाहते हैं तो इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक आपके पास, सॉरी उल्टा लिखा है एक्चुअली में, सॉरी मिस्टेक है, सिंगल मॉड्यूल के लिए इकतीस जुलाई है, सॉरी इकतीस सिंगल मॉड्यूल के लिए इकतीस जुलाई है, इकतीस जुलाई तक आप अगर भरते हो तो दिसंबर में एक सिंगल मॉड्यूल होगा, और अगर दोनों मॉड्यूल देना चाहते हो तो thirty first May thirty first May तक आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, तो दिसंबर तेईस में अपेयर हो सकते हो। ठीक है जी। अब बात आती है कि जो अब ओल्ड कोर्स और न्यू कोर्स, मतलब ओल्ड सिलेबस और न्यू सिलेबस का क्या चक्कर है। अब देखिए, अगर आप न्यू कोर्स के बारे में, अब न्यू कोर्स कौन सी डेट से आपको एप्लीकेबल होगा मैं आपको सबसे पहले वो बताता हूं, और रजिस्ट्रेशन की उसकी स्टार्टिंग डेट कौन सी है। सबसे पहले बात करते हैं सी एस डब्ल्यू टी की। सी एस डब्ल्यू टी की जो नया सिलेबस है, दो हज़ार बाईस सिलेबस है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू सिलेबस है, उसकी जो रजिस्ट्रेशन की फर्स्ट डेट है जून सोलह दो हज़ार तेईस, मतलब सोलह जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगी नए सिलेबस में। ठीक है, तो इसका मतलब है सी एस डब्ल्यू टी जो बच्चे देना चाहते हैं वो क्या है, जनवरी, मई और जुलाई, ये ओल्ड सिलेबस में ही देंगे, एग्जिस्टिंग सिलेबस में ही देंगे। ठीक है, नवंबर वाले जो बच्चे हैं वो क्या है, जून सोलह या उसके बाद रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो वो क्या है, ओल्ड और न्यू सिलेबस में एग्जाम कंपलसरी हो जाएंगे। और जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन करवा ली है, ठीक है, तो फिर वो क्या है, अपना एग्जिस्टिंग सिलेबस में दे सकते हैं। उसके बाद है एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम की जो रजिस्ट्रेशन है वो शुरू हो जाएगी एक फरवरी दो हज़ार तेईस, एक फरवरी दो हज़ार तेईस। ठीक है जी, तो इसका मतलब क्या है, जो बच्चे इकतीस जनवरी तक, इकतीस जनवरी तक रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट थी सिंगल मॉड्यूल के लिए, और बोथ मॉड्यूल के लिए तीस नवंबर थी, तो इसका मतलब है जून तेईस में जो बच्चे एग्जाम देना चाहते हैं उनके लिए तो कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं, उनको कोई सोचना नहीं है। ध्यान से सुनिएगा द्वारा, जो बच्चे जून तेईस में एग्जाम देने जा रहे हैं उनको तो बिल्कुल कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि क्या करना है, ओल्ड या न्यू के बारे में चक्कर ही नहीं है। ठीक है, तो वो बच्चे क्या है अभी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इकतीस जनवरी तक अगर सिंगल ग्रुप देना है जून में तो इकतीस जनवरी तक, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक दे सकते हैं, जब मर्जी उनके उनके एग्जाम जो है एग्जिस्टिंग सिलेबस दो हज़ार सतारह सिलेबस में ही होंगे। ठीक है, उसके बाद अगर वो एक फरवरी से रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, एक फरवरी या उसके बाद करवाते हैं रजिस्ट्रेशन, तो फिर कंपल्सरी न्यू सिलेबस में वो रजिस्टर हो जाएंगे।
ठीक है जी। तो इसका मतलब एक फरवरी से तो कौन सा शुरू हो जाएगा, वो एक फरवरी से आपका दिसंबर तेईस के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगी। तो मतलब जो फर्स्ट एग्जाम है वो दिसंबर तेईस से होने वाला है। अब बात आती है जो बच्चे जो बच्चे जो बच्चे दिसंबर तेईस के लिए एग्जाम देना चाहते हैं, जो बच्चे दिसंबर तेईस के लिए एग्जीक्यूटिव के एग्जाम देना चाहते हैं, क्या वो मान लीजिए अभी रजिस्टर करवाते हैं अक्टूबर में, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, तो क्या वो ओल्ड सिलेबस में एग्जाम देंगे या न्यू में देंगे? राइट, ये क्वेश्चन है आपका। जो बच्चे एग्जिस्टिंग सिलेबस में रजिस्टर करवाते हैं, ठीक है, और एग्जिस्टिंग सिलेबस में ही देना चाहते हैं एग्जाम, ठीक है, तो उनका क्या होगा, वो किस तरीके से देंगे? तो वो एक्चुअली में देना चाहे एग्जिस्टिंग में दे सकते हैं, न्यू में देना चाहे न्यू में दे सकते हैं। अगर न्यू में देना चाहते हैं तो उन्हें स्विच ओवर करना होगा एग्जिस्टिंग सिलेबस से न्यू सिलेबस में, दो हज़ार सतारह से बाईस सिलेबस में स्विच ओवर करना होगा। फाइन, सतारह से बाईस सिलेबस में उनको स्विच ओवर करना ही होगा, ठीक है, कर सकते हैं, सॉरी not करना ही होगा, ठीक है। तो उनकी मर्जी है, आपकी मर्जी है, जब मर्जी करना चाहो कर सकते हो। एग्जिस्टिंग सिलेबस में आपको ज़्यादा बोलूंगा ज़्यादा अच्छा है आपके लिए, क्योंकि एग्जिस्टिंग सिलेबस में तीन सब्जेक्ट आपको पता है एम सी क्यू हैं, और जो नया सिलेबस है उसमें एम सी क्यू खत्म हो चुके हैं, नए सिलेबस में एम सी क्यू खत्म हो चुका है, ठीक है जी। और मैं आपको और प्रोफेशनल के लिए एक अगस्त तेईस से, ठीक है, रजिस्ट्रेशन की स्टार्ट डेट स्टार्ट हो जाएंगी और जून चौबीस पहला एग्जाम होगा, ठीक है जी। तो ये आपका क्या था, स्कीम ऑफ एग्जाम्पशन। इस तरीके से सब्जेक्ट वाइज आपको एग्जाम्पशन मिलने वाली है, इसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा, ठीक है, न्यू स्टूडेंट के लिए कोई रेलिवेंसी नहीं है इस चीज की, ठीक है। अब चलिए हम बात करते हैं जो ओल्ड सिलेबस, जो पहले हम बात करेंगे जो एग्जिस्टिंग सिलेबस है, दो हज़ार सतारह में जो बच्चे दो हज़ार सतारह सिलेबस में रजिस्टर होना चाहते हैं उनके लिए क्या सब्जेक्ट्स होंगे एग्जीक्यूटिव के। उनके लिए बच्चों ये सब्जेक्ट होंगे एग्जीक्यूटिव के। एग्जीक्यूटिव के आपके पहला पेपर है, जैसे मॉड्यूल वन, दो मॉड्यूल होते हैं चार चार पेपर के। पहला मॉड्यूल है, मॉड्यूल वन में चार पेपर है। पहला है J I G L, jurisprudence interpretation and general law, दूसरा है कंपनी लॉ, तीसरा है S B E C, setting up of business entity and closure. ये पहले तीन सब्जेक्ट जो है वो रिटन है, सब्जेक्टिव है। फिर चौथा paper tax law M C Q है, हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं एक एक नंबर के, एम सी क्यू ऑब्जेक्टिव type आते हैं। उसके बाद मॉड्यूल टू, मॉड्यूल टू में चार पेपर है। यहाँ पर भी जैसे मॉड्यूल वन में हर पेपर सौ नंबर का था, पासिंग क्राइटेरिया हर सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट मिनिमम और एवरेज ऑन एन एवरेज कितने चाहिए हमें, फिफ्टी परसेंट चाहिए पास होने के लिए, मतलब चार सौ में से दो सौ नंबर चाहिए। इस तरीके से मॉड्यूल टू में पेपर नंबर Five C M A corporate and management accounting, ये एम सी क्यू बेस्ड है सारा का सारा। Security law and capital market ये रिटर्न होने वाला है सौ नंबर का। ई बी सी एल ये भी रिटर्न होने वाला है हंड्रेड मार्क्स का, और F S M financial and strategic management ये हंड्रेड मार्क का एम सी क्यू होने वाला है। मतलब paper number four, five and eight M C Q है, बाकी जो पांच पेपर है वो रिटर्न होते हैं। ठीक है, ये तो बात आ गई किसकी, एग्जिस्टिंग सिलेबस की। जो दो हज़ार सतारह सिलेबस है उसमें ये सब्जेक्ट होते हैं एग्जीक्यूटिव के, और मैंने आपको बताया एम सी क्यू कौन से हैं और रिटर्न कौन से हैं। अब चलिए बात करते हैं जो नया सिलेबस है उसमें एग्जीक्यूटिव के क्या सब्जेक्ट आपके होने वाले हैं। ग्रुप वन में J I G L, company law, S B C और कॉर्पोरेट एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट। ठीक है, चार ये हो गए। और ग्रुप टू में क्या हो गए, capital market and security law, E B C L, economic commercial and intellectual property law and tax law and practice. इस तरीके से आपका सी एस एग्जीक्यूटिव का ये सिलेबस होने वाला है। ठीक है जी। अब देखिए ना, कुल मिला के देखा जाए आपको सी एस डबल टी के सब्जेक्ट पता लग गए, एग्जीक्यूटिव के पता लग गए, पासिंग क्राइटेरिया पता लग गया। ठीक है, उसके बाद रजिस्ट्रेशन की डेट्स क्या है, एग्जाम कब होते हैं वो पता लग गया आपको। ठीक है, जो सी एस डब्ल्यू टी के एग्जाम है वो क्या है, ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड में होते हैं और ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड मोड में ही होने वाले हैं। मतलब घर बैठे बैठे आपको कंप्यूटर या लैपटॉप पे एग्जाम देने हैं। और दूसरा जो आपके एग्जीक्यूटिव के हैं वो सेंटर बेस्ड एग्जाम होंगे, मतलब सेंटर पे जाके आप जो इंस्टीट्यूट की तरफ से बताया जाएगा कि यहाँ पर आप एग्जाम दे सकते हो, तो वहाँ पे आपको देके आने होते हैं रिटर्न पेपर जैसे होते हैं नॉर्मली। ठीक है, और उसके बाद उसके बाद आपको कंप्लीट जो एग्जिस्टिंग सिलेबस और न्यू सिलेबस के बारे में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपके दोनों में डिफरेंस क्या है, रजिस्ट्रेशन कौन सी डेट से करवा सकते हैं, स्विच ओवर भी कौन सी डेट से करवा सकते हैं। ठीक है, और कोस्ट जो है, कोस्ट के बारे में मैं आपको सिंपल अलग से वीडियो बना दूंगा जो क्या है बहुत ही ऑर्डिनरी होगी। ठीक है, जिसमें आप जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, अगर आप सीएस कोर्स के लिए सीएस की क्लासेस बाय करना चाहते हैं, बहुत ही high quality video lecture available है हमारे इंस्टीट्यूट में, kcc tutorials में आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उससे क्या है डायरेक्टली क्लिक करके बाय कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। इसके अलावा कोई आपकी क्वेरी हो तो डिस्क्रिप्शन कमेंट में या जाके कमेंट कर सकते हैं और आपको जल्द से जल्द आपकी क्वेरी का जवाब मिलेगा। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.